नमस्कार मैं सुवर्ना, नियाई टीपी में आप सबी दर्शकों का स्वागत है, कोट राउंडप की खबरे अब विस्तार से मुंबई की स्पेशल पी-मले कोट ने गुर्वार को महराश्टर के कैबिनेट मंत्री और राश्ट्रिय कॉंग्रेस पार्टी नेता नवाब मलीक की प्रवतर निदेशाले इडी रिमान्ड साथ माज तक के लिए बढ़ाई प्रवतर निदेशाले ने मलीक को भगोडे गैंग्स्टर दाउद इब्राहिम के परिवार के सदस्यों के साथ कथि संपत्ती सौदे के आरोप में 23 वरवरी को गिरफतार किया था उस दिन कोर्ट ने मलीक को तीन माज तक इडी की हिरासत में भेज दिया था कोर्ट ने आज इडी रिमान्ड साथ माज तक बढ़ा दी अदालत ने कहा ये देखती हुए कि आरोपी को 25 से 28 वरवरी तक अस्पताल में भरती करा गया था और जान चदिकारी अपना बयान दर्स करने में असमत थे रेकॉर्ड में लाए गए ताजा तत्यों के मद्दे नचर हिरासत साथ माज तक बढ़ाय जाने पर विचार किया गया उत्तराखंड हाई कोट ने भारतिय दंड़ सहीता IPC की धारा 364 के तहट 10 FIR को खारिस कर दिया उक्ता FIR हत्या के लिए अपहरन से संबन्दित है जस्टीस आलोग कुमार बर्मा की सिंगल जज बेंच ने FIR को खारिस करते हुए कहा हाला कि ये नियायले सामाने रूप से IPC की धारा 364 के तहट 10 FIR रद करने में संकोच करेगा ये देखा गया कि पक्षों के बीच कोई विवाद नहीं है और वे शान्ती और सद्भाव से रह रहे हैं FIR प्रतिवादी नंबर 3 द्वारा 10 की गई थी FIR के अरुसार 14 नवंबर 2021 को प्रतिवादी नंबर 3 के पती मोहमद याकुब पर याचका करता नंबर 1 प्रतिवादी नंबर 3 का भाई याचका करता नंबर 2 प्रतिवादी नंबर 3 के पिता और याचका करता नंबर 3 प्रतिवादी नंबर 3 के चाचा आरूपी है इलाबाद हाई कोर्ट ने हाल ही में एक वकील के खिलाफ एक अवमानना मामले का निप्टारा किया जिसने अदालत नियाई कधिकारी के समक्ष बिना शर्थ माफि मांगी दरसल वकील ने ओपन कोर्ट में एक महिला नयाइधिश को अपशब्द कहा था नियायमूर्ती सुनित कुमार नियायमूर्ती विक्रम भी चौहान की खंडपीट ने 2000 रुपे का जुर्माना लगाया जिसे जिला विदिक सेवा प्रादिकारन मौ में जमा करना होगा इसके अलावा अवमानना करने वाले अधिवक्ता को उसके आचरन और व्यवहार के सम्मन में दो साल की अवधी के लिए निगरानी में रखा जाएगा मधिप्रदेश हाई कोट इंदोर खंडपीट ने हाली में अपिल करता मा को बज़े की कस्टडी देने का आदेश पारित करने से इनकार किया कोट ने देखा कि बज़ों ने स्वयम अपने पिता के साथ रहने के लिए अपनी इच्छा व्यक्त की है न्यायमूर्ती सुभोध अभ्यंकर और न्यायमूर्ती सत्यंदर कुमार सिंग की खंडपीट ने कहा ये सच है कि दोनों नाबालिक हैं हाला कि 16 साल की उम्र ऐसी उम्र नहीं है जहां एक बच्चा माता पिता में से किसी एक के साथ रहने का विकल दिया जाता है उसके साथ रहने के अपने जुकाओ के बारे में अपना मन नहीं बना पाता है वर्तमान मामले में ये विकल पिता के पक्ष में प्रयोग किया गया है और इस प्रकार अपिल करता या या याचिका करता की दलीलों से सहमत होने के बावजूद आक्षेपित आदेश की वैधता के बारे में कोट ने बंजो की कस्टड़ी अबिल करता यार याजिका करता पत्नी को सौपने के लिए उप्युक्त नहीं पाया है मद्यप्रदेश हाइकोट की इंदोर खंडपीट ने हाल ही में अपनी धार्मिक पहचान के बारे में जूट बोल कर और शादी का जूटा बहाना बना कर एक महिला के साथ बलादकार करने के आरोपी तौसिव खान को जमानत दे दी अदालत ने कहा कि घटना के समय महिला जाहिर तौर पर बालिक थी और उसके बयानों से दोनों की भी सहमती होने की संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता है जस्टिस प्रने वर्मा अपिल करता की ओर से पेश जमानत याचिका पर विचार कर रहे थे उस पर धारा 306, 386, 2, N, 506, B, IPC सहपटित मध्यप्रदेश, Freedom of Religion Act 2021 की धारा 5 और अनुसुचित जाती अनुसुचित जन जाती अत्याचार निवारन अधिनियम की धारा 3-1, 3-2-5 के तहट दंडनीय अपराद का आरोप लगाया था राजस्तान हाई कोट में केंदर सरकार ने बताया कि उसकी एजनसिया रूस के साथ संहर्ष के बीच युक्रेन में फसे जात्रो सहित भारतिय नागरिकों को वापस लाने के लिए हर संभव कदम उठा रही है अतिरिक्त सॉलिसिटरल जनरल आरडी रस्तोगी ने अदालत को अवगत कराया कि भारत सरकार ने ओपरेशन गंगा शुरू किया है इसके तहट वो विभिन्न देशों के माध्यम से युक्रेन की राजधानी यानी क्यू के लिए विभिन्न उड़ाने भेज रही है एसजी ने कहा कि अधिकारी सुझाओ पर कारवाई करने के लिए तयार है केरल हाई कोट ने हाल ही में कोट टायम में एक सहायक पासपोर्ट अधिकारी को मुकदमे के खर्च के लिए अपने वेतन से 25,000 रुपे का भुपतान एककल माता पिता की बेटी को पासपोर्ट फिर से जारी करने का निदिश दिया है अपने आदेश में नियायमोर्टी अमितरावल ने इसे सहायक पासपोर्ट अधिकारी द्वारा वाईवाहिक कलह का सामना कर रहे एककल माता पिता के बच्चे को पासपोर्ट फिर से जारी करने और उन्हें अदालत का दरवाजा खटकटाने और अदालत का आदेश प्राप्त करने का निदिश देने पर आपती जताने का एक उत्कृष्ट मामला बताया है केंद्र सरकार ने सात मास से जस्टिस मनिंद्र मोहन श्रिवास्तव की राजस्थान हाई कोट के एक्टिंग चीफ जस्टिस भारत के समविधान के अनुचेत 223 के अनुसार के रूप में नियुक्ती की अधिसुचना जारी की उत्राखंड हाई कोड के सीनिय जज जस्टीस एमेम श्रिवास्तव राजस्थान हाई कोड के चीफ जस्टीस अकिल अब्दुल हामित कुरेशी के सेवा निवृत्त होने के परिनाम स्वरूफ हाई कोड के मुख्य नयायदिश के कार्या लेके कर्तव योका पालन करेंगे जस्टीस कुरेशी 6 माश 2022 को सेवा निवृत्त हो रहे हैं दिल्ली हाई कोड को सुचित किया गया है कि राश्ट्रिय जांच एजनसी एनाए अधिनियम के तहत लंबित मामलों के निस्तारण के लिए पटियाला हाउस कोड में तीन नए एडिशनल सेशन जर्ज कोड का गठन किया जाएगा उन्हें अन्य दो नामिल अधालतों के समक्ष लंबित मामलों को आवंटिक किया जाएगा हाई कोड रजिस्ट्रार की ओर से दाखिल अतिरिक्त हलफ नामे में कहा गया है कि हाई कोड की प्रशास्टिक और सामन्य परियविक्षन समीती ने संकल लिया है कि पटियाला हाउस कोड में एमेम एनाय एक्ट की पांच अदालतों को राउस एवेन्यू कोड कॉम्पलेक्स में शिफ्ट किया जाएगा ताकि जादा एसजे कोड का निर्मान किया जा सके आरोपों की जांच के लिए राज्य सरकार द्वारा तीन सदस्य समीती का गठन किया गया था समीती की अध्यक्षता आईपेस अधिकारी संजे पांडे ततकालीन पुलिस महानेदेशक महारश्ट ने की थी शुक्रवार को सुनवाई के दौरा शुक्ला की ओर से वरिष्ट अधिवक्ता महेश जेट मलानी ने कहा कि उनके खिलाफ तीन साल बाद प्राथमी की दर्स की गई है अदालत ने कहा प्रथम दृष्ट्या मामला सुरक्षा के लिए बनाया गया है राज्य कॉंग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले ने आरोप लगाया कि उनका फोन 2016-2017 के दौरान इस बहाने टैप किया गया था कि नशिले पदार्दों की तसकरी मामले में शामिल एक अमजद खान का नाम उनसे जुड़ा हुआ है पटोले ने आगे आरोप लगाया कि केंद्रिय मंत्री रावसाहिब दानवे के नीजी सहायक, ततकालीन भाजपा सांसर, संजय कांकडे और अन्य निर्वाचित प्रतिनिद्यों के फोन टैप किये गये बंबे हाई कोट ने शुक्रवार को वरिष्ट आईपिएस अधिकारी रश्मी शुकला को अंत्रिम रहत दी कोट ने पुने पुलिस को निदेश दिया कि 2015-2019 के बीच कथित तौर पर राज नेताओं के फोन टैप करने के मामले में दर्स प्रातमिकी में अगले आदेश तक उनके खिलाफ कटोर कारवाई नो करें जस्टीस SS शिंदे और जस्टीस एनार बोरकर की खंडपीट ने शुकला को CRPC की धारा 226 के साथ पठित धारा 482 के तहट दायर याचिका में राहत दी जिसमें बुंद गार्डन पुलिस्टेशन पुने में भारतियर टेलिग्राफ एक्ट की धारा 26 के तहट दज F.I.R. को रद्द करने की मांग की गई थी फिलाल बस इतना ही अन्य खबरों के लिए जुड़े रहे ये ने ITB के साथ नमसकार झाल झाल